दोस्तो जाहिंद वेलकम टू माई यूटूब चैनल दोस्तो बहुत बहुत स्वागत है आपका आज हम लोग इस लेशन प्लान में टैली यारपी नाइन में पर्चेज और सेल्स एंट्री विथ जी एस्टी के साथ करना सीखेंगे दोस्तो आप टैली बिगनर्स है या टैली अप्सन में जाना है और क्रियेट में जाने के बाद एक किसी भी नाम से हमें एक कंपनी ड्रो कर ले रहे हैं यहां से कंपनी का कॉंट्री डाल देते हैं और इंटर करके एस्टेट डाल लेते हैं और एक्सेप्ट कर देते हैं दोस्तो यह मेरी कंपनी एवी सी नाम से करेंगे वो GST आपको Tally ERP9 में पहले खोलना होता है उसके लिए आपको यहां से F11 प्रेस करना होता है इस तरह का इंटरफेस आपका खुलेगा F11 प्रेस करने के बाद जिसमें आपको जाना होता है यहां पे TaxSense अप्षन में इसमें जाने के बाद आपको अप्षन दिखेग भरने के लिए एक form फिल करना होगा जिसमें यहां से state को डालना होगा country और यहां से type डालेंगे regular यानि registration type regular अगर आप कर रहा है GST तो regular डालेंगे GST applicable from date रहेगा आपका और GST एक आपका number रहेगा जो आपने GST नंबर registered करा रखा है इंटर करने के बाद GST R1 जो है आप कैसा भरना चाहते है monthly या quarterly तो अगर आप monthly भरना चाहते है तो monthly select करे otherwise quarterly भरना चाहते है तो quarterly यहां से select करना है इवे वील application को yes रखेंगे और बाद बाकी कोई changing नहीं करनी है आपको accept कर देनी है फिर से दोस्तों इंटर इंटर प्रेस करके और फिर एक बार accept करना है जैसा ही accept कर द अब आपको कुछ laser बनाने परेंगे दोस्तों तो laser बनाने के लिए हमें जाना होता है accounts info में और यहां से click करना होता है laser option पे laser पे click करने के बाद दोस्तों यहां पे 3 options आएंगे single laser में create display और alter तो create बनाने के लिए display देखने के लिए और alter, modify और delete के लिए use करते हैं, तो दोस्तों यहां से हम create बटन पे click करेंगे तो यहां से laser creation का एक option खुलेगा, अब दोस्तों आपको laser बनाना क्या क्या चीज का है, तो purchase का तो दोस्तों मैंने यहां पे type किया purchase, under जाएगा आपका purchase account में, तो यहां से आपको select कर लेना है purchase account इंटर करना है, और इंटर करने के बाद यह दोनों options आपका जैसे inventory value are effected yes रहेगा, और type of laser not applicable रहेगा, GST applicable, applicable रहेगा दोस्तों और GST details यहां से yes हो जाएगा इंटर करना है, इंटर करने के बाद एक छोटा सा form भढ़ने के लिए यहां पे GST details का खुलेगा जिसमें दोस्तों आपसे description पूछा जाएगा तो यहां से आप goods डाल देंगे GOODS इंटर करके आगे बरेंगे, तो HSN code डालना है तो यहां पे नहीं डालना, आपको HSN code इंटर करना है, और nature of transactions आईएगा दोस्तों तो यहां से purchase taxable आपको डालना है जो कि सबसे नीचे आपको यहां पे मिल जाएगा इंटर करना है, उसके बाद taxability दोस्तों taxable रहेगा reserve charge application नो रहेगा और आपका input credit अपसंस नो रहेगा integrated tax 12% क्योंकि हम जो GST charge कर रहे हैं 12% tax है, तो यहां से 12% select करना है और central 6% होगा state दोस्तों यहां से 6% होगा case 0% रखना है और type of supply में goods को select करना है और इंटे करके accept कर देना है तो दोस्तों एक purchase का laser जो है successfully created हो चुका है अब purchase के साथ आपका दो laser और बनेगा जिसमें यहां पे होगा input cgst at the rate of 6% क्योंकि 12% का आधा 6% ही होता है आपका तो input cgst यहनी central gst 6% जो की under आपका जाएगा duties and taxes में तो यहां से आपको select करना है दोस्तों duties and taxes इंटर करना है, type of duties में यहां से gst को select करना है उसके बाद text type में दोस्तो central select करना है, क्यों करना है central, because यहां पे मैंने cgst लिख रखा है, तो यहां से central करना है अब percentage यहां से 6% calculate करना है, rounding method दोस्तों यहां से normal rounding रखना है और इंटर करके accept कर देना है अब दोस्तों एक laser बनेगा आपका input sgst at the rate of 6% इंटर करेंगे दोस्तों, यह laser आपका जाएगा duties and taxes में, इंटर करेंगे यहां से भी gst को select करेंगे type जो है आपका s है तो state select करेंगे, percentage दोस्तों यहां से 6 select करेंगे, और rounding method यहां से normal select करेंगे limit आपका 0 रहेगा और इंटर करके हम accept कर देते हैं अब दोस्तों, अगला laser बनेगा आपका sales का, then यह जाएगा आपका under list of group sales account में, इंटर करेंगे inventory value affected, yes रहेगा type of laser, not applicable रहेगा, gst applicable, applicable रखना है और gst details को yes कर देना है, और इंटर करके descriptions में आपको goods लिख देना है hsn code को छोड़ देना है और gst goods नो रहेगा nature of transactions value जो है आपका sales taxable रहेगा जो की यहाँ मिलेगा आपको इस list में sales taxable, इंटर करना है उसके बाद taxability taxable रहेगा reserve charge application नो रहेगा integrated tax आपका 12% रहेगा, central tax 6%, state tax 6% और case आपका 0% रहेगा, इंटर करना है उसके बाद type of supply से यहाँ से goods select करना है और accept कर देना है अब दोस्तों sales के साथ भी दो laser बनते हैं, जिसको बोलते है output cgst at the rate of 6% यह दोस्तों अंदर आपका जाएगा duties and taxes में इंटर करना है, type हो जाएगा आपका gst, tax type हो जाएगा central, percentage हो जाएगा आपका 6, rounding method, normal rounding और rounding limit 0 और accept, अब दोस्तों एक और बनेगा output sgst at the rate of 6% इंटर करेंगे दोस्तों, यह भी अंदर जाएगा duties and taxes में, यहाँ से gst सेलेक्ट करना है, text type में दोस्तों, state text यहाँ से select करना है, percentage 6% लेना है, rounding method दोस्तों normal rounding लेना है, और limit 0 रहेगा और accept कर देना है अब दोस्तों उस party का नाम लेना है, जिससे purchase करना है और आपको sales करना है तो purchase करने के लिए दोस्तों एक राहूल का आप नाम बना लेते हैं, जो की अंदर जाएगा आपका sundry creditor, क्योंकि किसी भी ब्यक्ती से अगर आप दोस्तों purchase करते है तो उसका laser sundry creditor में जाता है इंटर करेंगे, उसके बाद maintain bill by bill options को no रखेंगे इंटर करके और accept करेंगे और कोई details नहीं डालना है आपका राहूल का उसके बाद एक laser sales करने के लिए दोस्तों हम अनील का बनाते है जो की अंदर जाएगा आपका sundry डेटर में, इंटर करेंगे दोस्तों और bill by bill options को no रखेंगे और यहां से value affected no रहेगा बाद बाद की कोई details नहीं डालनी है और इंटर करके accept कर देनी है तो दोस्तों laser भी आपकी complete हो चुकी है लेडर का काम और escape बटन से आपको back चले जाना है अब दोस्तों जो अगला काम करना है वो inventory value का करना है इसमें आपको देखना है कि inventory value में आप क्या-क्या work करेंगे तो दोस्तों इसमें तीन work करना है आपको units of measure, stock group और stroke item तो पहले दोस्तों आपका बनेगा units of measure जिसमें आप decide करेंगे कि क्या चीज में समान आपका purchase होने वाला है तो दोस्तों हम यहां से piece बना लेते हैं और पूरा नाम PIEC रखते हैं और accept कर लेते हैं और कोई changing नहीं करनी है अब दोस्तों आपका यहां से stock group तो computer से related काम करने वाले हैं दोस्तों तो यहां से हम computer डाल लेते हैं जो की under आपका primary में ही जाएगा और इंटे करके हम accept करेंगे इसमें कोई changing नहीं करनी है उसके बाद दोस्तों escape से back जाना है और बनाना है stock item stock item पे जाकर के click किजिएगा और create किजिएगा तो दोस्तों computer में आपका जो शमान है वो list यहां बनाएंगे जैसे mouse का under आपका जाएगा computer में और units यहां हो जाएगा दोस्तों piece और GST applicable यहां applicable रहेगा details दोस्तों यहां से yes करना है description में लिख लेना है goods अब जो mouse का yes and code है वो यहां डाल लेना है इंट्रे करना है calculation type आपका on value रहेगा taxability दोस्तों यहां से taxable रखना है और इंट्रे करना है integrated text में 12% रखना है जिसमें central दोस्तों 6% होगा state 6% होगा case 0% रहेगा type of supply में goods रखेंगे और accept कर लेंगे अब दोस्तों mouse का complete हो गया आपका उसके बाद मनाते हैं कि यई वाई बी ओ ए रडी keyboard का यह under दोस्तों आपका computer में जाएगा यह उसका भी units piece होगा GST applicable होगा details को दोस्तों आपको yes लिखना है इंटर करना है description में दोस्तों आपको goods लिखना है HSN code जो keyboard का है वो डाल देना है on value रहेगा calculation type taxability दोस्तों यहां से taxable रहेगा और कोई options में changing नहीं करना है integrated tax दोस्तों आपको 12% रखना है central 6% रखना है state 6% रखना है case 0% रखना है type of supply में goods रखना है और इंटर के accept कर देना है अब दोस्तों इसके button से back जाना है अब आप purchase और sales entry के transaction के लिए त्यार हो चुके हैं दोस्तों इतने सारे worker के purchase और sales entry का transaction बिल्कुल आप आसानी से कर सकते हैं transaction करने के लिए transactions के accounting voucher में जाएंगे दोस्तों और purchase खोलने के लिए F9 प्रेस करेंगे और लेडी यहाँ पे भी दिख रहा है आपको F9 प्रेस कीजिएगा purchase खुल जाएगा जिसमें suppliers invest नमबर पूछेंगे तो एक डाल देना है date आज का डाल देना है party name में हम राहूल बना रखें purchase के लिए तो राहूल डाल देंगे और इंटर करके नीचे आएंगे laser दोस्तों purchase का डालेंगे समान का नाम मेरे पास दो समान है तो keyboard है 100 पिस ले रहा है 600 के rate से और एक mouse ले रहा है दोस्तों यहाँ पे माल लिया जाए 250 पिस 120 के rate से इंटर करेंगे उसके बाद दोस्तों अगला कोई item आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पे एक बार इंटर और जादा करेंगे और purchase के साथ लगता है दोस्तों input cgst और input sgst तो एक select करेंगे input cgst automatic amount दोस्तों यहाँ आपका कर जाएगा जो tax का value होगा उसके बाद दोस्तों डालेंगे input sgst इंटर करेंगे और एक narration लिखेंगे यहाँ पे details cv बिलकर डालना है तो यहाँ पे अब डाल सकते है address वगरा और इंटर करेंगे और यहाँ पे इंटर करेंगे narration लिखेंगे beinz purchase और दोस्तों हम accept कर लेंगे उसके बाद दोस्तों आपको sales का option करना है तो sales का shortcut की होता है F8 तो यहाँ से click करेंगे F8 sales entry के लिए reference number डालेंगे जैसे 02 यहाँ से parties ने मनील डाल लेते है और इंटर कर के दोस्तों हम यहाँ से नीचे आएंगे उसके बाद sales का laser डालेंगे समान अब आपके पास available है keyword का show piece तो 50 piece बेच रहे हम suppose 900 के rate से इंटर करेंगे और mouse को यहाँ से हम माल लिया जाए 100 piece बेच रहे है suppose 300 के rate से इंटर करेंगे उसके बाद एक बाद इंटर करके दोस्तों यहाँ पे आपको लगाना है output CGST 6% automatic text कर जाएगा दोस्तों और output CGST 6% इंटर करने के बाद यहाँ से दोस्तों EVBIL का details अगर डालना है तो यहाँ से डाल सकते हैं otherwise इंटर करके हम आगे बरेंगे और एक narration यहाँ टाइप पे रेंगे BEINZ, SOLD, SHOLD और इंटर करके दोस्तों हम इसको accept कर लेंगे तो इस तरह से दोस्तों purchase और sales का transactions आप with GST के साथ tally ERP9 में कर सकते हैं दोस्तों वीडियो कैसा लगा comment करके जरूर बताइएगा आप मेरे चैनल पे नए है तो please चैनल को subscribe जरूर कर लिजेगा और एक like भी कर दीजेगा फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में तब तक के लिए take care have a nice day bye bye thank you